पुलाव एकदम दानेदार बना है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, ठंड के सीज़न में हरे मटर आते हैं और इसका हर घर में पुलाव बनाया जाता है। तो इसके लिए मैंने आज एक कटोरी बासमती राइस लिया है और इसे दो तीन बार पानी में अच्छे से हम धो करके इसे साफ़ पानी में आधा घंटा के लिए सोख करने रख देते हैं। और इसी कप से मैंने तीन चौथाई मटर के दाने लिए हैं और यहाँ पर मैंने पनीर ले लिया है। इसे हमें बड़े बड़े क्यूब्स में काट लेना है। और दोस्तों, ये कच्ची हल्दी है और ये ठंड में मिल जाती है तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। लहसुन, अदरक, प्याज, हरी मिर्ची, नींबू और यहाँ पर मैंने मसाले लिए हैं जायफल, लौंग, काली मिर्ची, दालचीनी, जावित्री और चक्रफूल और एक बड़ी इलायची है। अब आधा घंटा हो गया है तो हम यहाँ पर चावल को छन्नी में डालकर सारा पानी निकाल देंगे और अब मैं जायफल को यहाँ पर ग्रेट कर ले रही हूँ। हमें सिर्फ दो चुटकी जायफल ही लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। और अब हम एक पैन में जिस कप से हमने चावल लिया है, एक कप चावल लिया है तो हम दो कप पानी लेंगे यहाँ पर। और इसमें अब हम कच्ची हल्दी जो हमने ली है उसे ग्रेट करके डाल देंगे। दोस्तों, ये ठंड के मौसम में आसानी से मिलती है, इसलिए इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। और यदि नहीं है तो आप सादा पानी भी ले सकते हैं, पर यदि है तो ज़रूर लें। इसकी खुशबू और स्वाद बहुत ही अच्छा होता है और कलर तो बहुत ही अच्छा आता है। अब यहाँ पर मैं जायफल का पाउडर भी ऐड कर दे रही हूँ और इसे हम सिम पर एक साइड गर्म होने रख देंगे ताकि धीमी आंच में गर्म होता रहेगा और इसमें उबाली आ जाएगी। और अब हम तब तक एक पैन में घी डालेंगे और सबसे पहले यहाँ पर हमने काजू को फ्राई करना है। काजू हमें बहुत अधिक फ्राई नहीं करना है, ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। इन्हें हल्का सा फ्राई करके निकाल लें, ये थोड़ी देर में गर्म होने पर पिंक हो जाते हैं। और यहाँ पर पनीर भी हमने फ्राई करना है, इसमें एक चुटकी नमक डाल देंगे ताकि पनीर चिपकेगा नहीं तली में। और सारे पीस हमने इस तरह पनीर के इतने बड़े-बड़े पीस बनाए हैं और इन्हें तल कर निकाल लें। और इसी घी में अब हमने आधा चम्मच शुद्ध घी और ऐड किया है। और अब यहाँ पर हम बड़ी इलायची, चक्रफूल, दालचीनी और दो हरी इलायची हैं और काली मिर्ची, लौंग और जावित्री भी हम यहीं पर ऐड कर देंगे। और इसके बाद हम यहाँ दो तेज पत्ता डालेंगे और जब ये हल्के से भुन जाएंगे तो यहाँ पर हम जीरा ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने शाह जीरा डाला है, यदि आप शाह जीरा नहीं है तो आप सादा जीरा ऐड कर दें। और चटकने के बाद यहाँ हम प्याज को लंबाई में स्लाइस में काट कर फ्राई करेंगे। प्याज को हमें बहुत अधिक नहीं भूनना है, इसे सिर्फ हमें पारदर्शी होने तक पकाना है।
और इसके बाद हम यहाँ पर लहसुन अदरक को कूट कर डाल देंगे। मैंने लहसुन अदरक की कलियों को कूट लिया है। आप लहसुन अदरक का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बाज़ार का पेस्ट भी यूज़ किया जा सकता है। अब देखिए, इसे भी हमने एक दो मिनट के लिए भूनना है ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और इनके साथ प्याज भी हल्का सा भुनेगा तो हल्के से पिंक कलर में आ जाएगा। बस इससे ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। और हम यहाँ पर मिर्ची को टुकड़े करके ऐड कर दे रहे हैं और इसे एक मिनट के लिए हम भूनेंगे और फिर हम मटर के दाने ऐड कर देते हैं। मटर दोस्तों मैंने फ्रेश मटर लिया है, यदि आप फ्रोज़न मटर लेते हैं तो उन्हें यहाँ पर अधिक ना भूनें। और यहाँ फ्रेश मटर है तो इसे भी हम एक मिनट भूनेंगे। बस इनका रंग थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, बस उतना ही भूनना है क्योंकि इससे ज़्यादा भूनेंगे तो ये चटक जाती हैं। तो बस हमें चटकने के पहले ही यहाँ पर चावल ऐड कर देना है। और चावल को हमें बहुत ही हल्के हाथों से ऐड करना है क्योंकि ये सोक्ड चावल है। तो अब हम इन्हें हल्के हाथों से मिलाएँगे। चावलों को हमें हमेशा किनारे से ही मिलाना है और एकदम हल्के हाथों से मिलाएँगे क्योंकि ये चावल टूट भी सकते हैं। तो यहाँ पर हल्के हाथों से मिलाने के बाद यहाँ पर मैं काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। यदि आप तीखा खाते हैं तो यहाँ पर आप गर्म मसाला पाउडर भी एक चाय का चम्मच के बराबर डाल सकते हैं और वैसे तो काली मिर्च का पाउडर ही पर्याप्त हो जाता है। और फिर स्वाद के अनुसार हम यहाँ नमक डाल देंगे, हल्के से मिला लेंगे। और अब हमने जो हल्दी और कच्ची हल्दी और जायफल का पानी उबाला है उसे यहाँ पर डाल देंगे और आंच को तेज़ कर देंगे ताकि एक अच्छी सी उबाली और आ जाए। और फिर हम आँच को मध्यम करके ढककर तीन मिनट के लिए चावल को पका लेंगे। यहाँ पर चावल सेप पकड़ेगा, इसलिए यहाँ पर हमें आँच एकदम कम नहीं करना है, मध्यम में ही पकाना है, नहीं तो फिर चावल टूटता है। देखिए, तीन मिनट पकाने के बाद चावल एकदम अपने साइज़ से डबल हो गए हैं और इसने परफेक्ट सेप पकड़ लिया है। तो यहाँ पर अब हम आँच को कम कर देंगे और फ्राइड पनीर और काजू हम यहाँ ऐड करेंगे और इसे हमें बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाना है। तो किनारे से हम पलटा डालकर और पतला पलटे का इस्तेमाल ही करना है। इस तरह से हल्के हाथों से हम इसे मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे और ऊपरी सतह को हल्के से हिलाकर हम यहाँ पर दो चम्मच दूध ऐड करेंगे। दो टेबल स्पून मैंने दूध ऐड किया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, टेस्ट में रिचनेस भी आती है। और अब हम इसे ढककर एकदम धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए पुलाव को पकने देंगे। और 10 मिनट के बाद देखिए पुलाव एकदम खिला खिला सा दानेदार बना है। इसका कलर बहुत ही सुंदर लग रहा है और खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। पूरा घर खुशबू से महक रहा है। और देखिए सब तरफ़ एक बराबर बना है, कहीं भी ये गीला नहीं हुआ है, ना चिपका है। दोस्तों, आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो कृपया लाइक एंड शेयर करें। अब हम गैस को बंद करके इसे ढक देंगे और 10 मिनट बाद हम इसे धनिया पत्ती से गार्निश करेंगे। दोस्तों, आप इसे आप सर्विंग प्लेट में ले लें और इसे दही या ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ परोसें और बच्चे तो इसे ऐसे ही खाना पसंद करते हैं और इसे आप घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें। Thank you for watching.